नमस्कार दोस्तों, मेरे चैनल पे आप सभी का स्वागत है। तो आज हम मटर का पराठा बनाने जा रहे हैं, जो कि आप देख सकते हैं 250 ग्राम हमारा मटर है, जिसका हम छिलका उतार कर और अच्छी तरह से इन्हें धो लिए हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। इससे पहले कि अगर मेरे चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो आप सब्सक्राइब कर लें। तो आइए यहाँ पे आप देख सकते हैं, एक गिलास पानी डालकर हम पैन में रख दिए हैं, जो कि बॉयल हो रहा है और गैस हमारा मीडियम पे है इस समय। इसमें हम मटर डाल दिए हैं और आधा चम्मच नमक डाल दिए हैं ताकि इसका कलर चेंज ना हो। तो आइए यहाँ पे हम आटा गूँथने चलते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं, एक कटोरी हमारा गेहूँ का आटा है, आधा कटोरी बेसन है और एक चौथाई जो है सूजी है। तो थोड़ी सी हमें ज़्यादा लग रही है, इससे हम निकाल दे रहे हैं थोड़ा। और इसे मिलाते हुए हम अच्छी तरह से पूरे आटे को मिला देंगे। इसके बाद थोड़ा सा हम छोटे चम्मच से एक चम्मच घी है जिसका हम मोयन लगा देंगे। आधा चम्मच नमक है। तो इन सारे चीज़ों को हम अच्छी तरह से मिला देंगे। आप देख सकते हैं, बिल्कुल अच्छी तरह से मिला देना है। इसके बाद हम यहाँ पे पानी लिए हैं, जो कि पानी हमारा हल्का सा गुनगुना है और इस पानी से हम इस आटे को अच्छी तरह से मसलते हुए एक अच्छा सॉफ्ट डो बना के रख लेंगे। तो आप देख सकते हैं, इस तरह से हम एक डो बना के रख लिए हैं। हल्का सा इन पे तेल या घी जो भी हो आप लगाकर 10 मिनट के लिए रेस्ट छोड़ दीजिए। तब तक हम चलते हैं कढ़ाई के तरफ़। गैस को हम जला दिए हैं। कढ़ाई इधर गरम है हमारी और एक चम्मच इसमें हम तेल डाले हैं, आधा चम्मच जीरा है और एक छोटी साइज़ प्याज है जिसे हम बारीक काट लिए हैं। इनको इसमें थोड़ा सा हम आधा चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट है और इन्हें हल्का सा हम गोल्डन ब्राउन होने तक भून लेंगे। उसके बाद इसमें हम मटर डाल देते हैं, जो मटर की हम पहले से बॉयल करके रख लिए थे।
इसके बाद हम आधा चम्मच लाल मिर्चा पाउडर डालते हैं। आप चाहें तो हरा मिर्चा यहाँ पे यूज कर सकते हैं। स्वाद के हिसाब से नमक है, आधा चम्मच गरम मसाला है। तो इन सारे चीज़ों को हम चलाते हुए हल्का सा हम पका लेते हैं। इसके बाद आप देख सकते हैं छोटे चम्मच से एक चम्मच चने का बेसन है, जो कि हम इसमें छिड़क दिए हैं ताकि हमारे मटर का सारा मॉइस्चर जो है, जितना भी नमी है, ख़त्म हो जाए। और उसके बाद ये आलू मैश करने वाला मशीन है, इससे हम जो है मटर को मैश कर दे रहे हैं ताकि हमें मिक्सर में पीसने की ज़रूरत ना पड़े। आप देख सकते हैं बिल्कुल बारीक जो है हमारा मैश हो गया इसी से। और गैस को हम ऑफ कर दिए हैं। इसमें थोड़ा सा हम धनिया की पत्ती डाल दिए हैं। उसके बाद आप देख सकते हैं यहाँ पे हम आटा रख लिए हैं निकाल के कटोरे से। और आप ये भी देख सकते हैं कि यहाँ पे हम मटर का गोली बना ले रहे हैं ताकि हमें आटे के लोई में आसानी से भरा जा सके। आप देख सकते हैं इस तरह से हम गो, गोली को बनाते जा रहे हैं और गोली हम बना के रख लिए हैं। उसके बाद इस तरह से हम छोटे-छोटे पेड़े को बना लेते हैं और उसके बाद
स्टफिंग को रखिए।
थोड़ा सा परथन लगाते हुए हम पेड़े में ये गोली भरते हुए मुंह को बंद करते जा रहे हैं।
आप बंद करते जाइए। सकते हैं।
आप देख सकते हैं इस तरह से ऊपर का आटा निकाल कर और बिल्कुल हल्के हाथ से हम इन्हें दबा ले देते हैं।
बिल्कुल थोड़ा सा परथन और लगाइए
उसके बाद हथेली की मदद से हम इन्हें
या इस तरह से।
थोड़ा सा दबाते हुए बड़ा करेंगे।
इसके बाद आप इस पे दबा दीजिए बढ़िया से। इस तरह से
इसे धीरे धीरे हल्के हाथों से दबाएं, नहीं तो हमारी पराठा जो है फूट सकता है। तो आप देख सकते हैं इस तरह से हम दबा कर इन्हें इतना बड़ा कर दिए। उसके बाद हम इन्हें हल्के हाथों से बेलन से चलाते हुए इन्हें पराठा हम बना लेंगे।
इन्हें बेल थोड़ा सा हम परथन और लगा लेते हैं। इस तरह से हम।
तो आप देख सकते हैं इतना अच्छा बिल्कुल कहीं भी पूड़ी हमारी फटी नहीं है।
आप देख सकते हैं, बिल्कुल अच्छी सॉफ्ट
तो आइए हम इन्हें तवे पे
पराठा हमारा बन के तैयार हुआ है। यहाँ पे देख सकते हैं आप कि हम तवा रखे हैं
यहाँ पे हम तवा रख दिए हैं, गरम है,
जो गरम हो गया है। गैस को हम पहले से ही जला दिए हैं।
पराठा को डाल रहे हैं। और ध्यान रहे कि इस समय आँच हमारा
एक तरफ सिक जाता है, उसके बाद हम इन्हें पलट देते हैं। तो अभी हम थोड़ा सा इनका देख लेते हैं। हाँ, इस तरह से आप देख सकते हैं कि एक तरफ हो गया है हमारा। तो इस पे हम घी लगाते हुए सेक रहे हैं। आप चाहें तो तेल में भी सेक सकते हैं। अब इन्हें हम पलट दे रहे हैं। दूसरे तरफ भी घी हम लगा देते हैं और इन्हें एक पलटे की मदद से हम सेक ले रहे हैं दबाते हुए। आप देख सकते हैं बिल्कुल लाल लाल और क्रंची पराठा हमारा बन के तैयार हो गया है। इस तरह से इस तरह से आप दबाते हुए फुला देंगे, बहुत अच्छी आपका पराठा बन के तैयार होगा। आप देख सकते हैं।
हम उतार देते हैं।